हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक पुलिस कांस्टेबल को इन हैंड सैलरी यानी कि हाथ में सैलरी कितनी मिलती है और एक कांस्टेबल बनने के लिए योग्यता क्या-क्या चाहिए, यानी कि आप एक कांस्टेबल में अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो मिनिमम क्वालिफिकेशन और हाइट या फिजिकल क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट क्या-क्या है। और उसके बाद मैं आखिरी में आपको बताऊंगा कि आपको कांस्टेबल के बाद जो आके प्रमोशन होते हैं उसमें कितना कितना टाइम लगता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप किसी भी राज्य की पुलिस में कांस्टेबल लगना चाहते हैं, क्योंकि जो पुलिस है वो हर एक हर राज्य की अलग-अलग होती है, तो हर राज्य की अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। लेकिन जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है वो है मिनिमम ट्वेल्थ पास। हर राज्य की एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ पास, तो आपको बारहवीं पास होना होगा तभी आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, फिर चाहे वो कोई भी राज्य हो। लेकिन जो उनकी फिजिकल रिक्वायरमेंट है, यानी जैसे हाइट की जो रिक्वायरमेंट है वो कुछ राज्यों की है 170 सेंटीमीटर और कुछ राज्यों की है 168 सेंटीमीटर और कुछ राज्य ऐसे भी है जहाँ पर रिक्वायरमेंट है 165 सेंटीमीटर। तो हाइट की रिक्वायरमेंट अलग-अलग राज्य की अलग-अलग है। वो आपको उस राज्य के लिए जब आप कांस्टेबल के लिए भर्ती निकलती है तो अप्लाई करने से पहले चेक करना होगा कि आप उसके लिए एलिजिबल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। इसके बाद अगर मैं इनकी सैलरी की बात करूं तो एक जो कांस्टेबल होता है उसकी बेसिक पे जो होती है, यानी कि स्टार्टिंग बेसिक पे, एक बार आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है उसके बाद जो स्टार्टिंग बेसिक पे होती है वो होती है उन्नीस हज़ार चार सौ रुपये और उसके ऊपर आपको जो डीए मिलता है वो करीब मिलता है ढाई हज़ार रुपये। तो आपका, और इसके ऊपर फिर आपको एचआरए मिलता है। एचआरए डिपेंड करता है आपकी किस सिटी में पोस्टेड है। एचआरए का मतलब होता है हाउस रेंट अलाउंस, तो किस सिटी में आपकी पोस्टिंग है उसके हिसाब से मिलता है। अगर बड़ी सिटी में पोस्टिंग है तो ज़्यादा अलाउंस मिलेगा, छोटी सिटी में पोस्टिंग है तो कम अलाउंस मिलेगा। तो मैं इसको सबसे जो कम अलाउंस होता है उसको मान के भी चलता हूँ, तो भी करीब दो हज़ार रुपये के आसपास आपको एचआरए मिलता है। इसके बाद इनको मिलता है मेडिकल अलाउंस जो करीब होता है छः सौ रुपये हर महीने का, और इसके अलावा बाकी भी इनको अलाउंसेस मिलते हैं जो करीब करीब दो से लेके पाँच हज़ार रुपये के बीच में होते हैं। तो अगर मैं मिनिमम जो अलाउंसेस हैं उनको सबको मिनिमम भी मान के चलूँ तो भी जो इनकी ग्रॉस सैलरी होती है वो करीब बन जाती है छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास दोस्तों। लेकिन ये छब्बीस हज़ार रुपये उनको हाथ में नहीं मिलते, इसमें से कुछ सैलरी कट जाती है। जो एक सैलरी कटती है वो है इनका एनपीएस, यानी कि जो नेशनल पेंशन स्कीम है उसके लिए दो हज़ार रुपये कट जाते हैं और दो सौ रुपये इंश्योरेंस के इसमें कट जाते हैं कि जो उनका मेडिकल का इंश्योरेंस होता है कि अगर उनको सर्विस लाइफ टाइम में कभी अगर उनको कुछ हो जाता है या डेथ हो जाती है तो उनको उससे इंश्योरेंस से पैसा मिलता है, तो वो कट जाता है दो सौ रुपये। इसके अलावा उनका टैक्स भी कट जाता है, इनकम टैक्स जो करीब दो सौ रुपये कट जाता है। तो जो इनको इन हैंड सैलरी मिलती है, ग्रॉस इन हैंड सैलरी जो मिनिमम मिलती है वो करीब होती है चौबीस हज़ार रुपये के आसपास।
तो आप किसी भी स्टेट की अगर कांस्टेबल के में ज्वाइन करते हैं तो आपकी जो स्टार्टिंग इन हैंड सैलरी होगी, जो आपको हाथ में मिलेगी सब कुछ कटने के बाद, वो मिनिमम होगी चौबीस हज़ार रुपये, लेकिन इससे ज़्यादा भी हो सकती है। अगर अलाउंसेस वगैरह ज़्यादा हैं तो ज़्यादा भी हो सकती है। जैसे दिल्ली में ये सैलरी बढ़ के करीब चौंतीस पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास तक पहुँच जाती है। तो ये आपको मैं मिनिमम आइडिया दे रहा हूँ कि मिनिमम आपको इतनी मिलेगी मिलेगी, इससे ज़्यादा ही मिलेगी, चौबीस से ज़्यादा ही मिलेगी, अट्ठाईस या तीस हज़ार रुपये के आसपास तक मिलेगी। तो ये हो गई कांस्टेबल की सैलरी। इसके बाद जब एक कांस्टेबल में आपको का जो अगला प्रमोशन होता है उसे बोला जाता है head constable. तो कांस्टेबल के टाइम पे आपकी जो वर्दी होती है इसमें कहीं पर भी कोई फीती या कहीं शोल्डर पे कोई फीती नहीं होती है, लेकिन जब आप head constable बन जाते हैं तो उस टाइम पे आपके जो बाजू हैं उसमें दो फीती आ जाती हैं और कुछ कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे कि महाराष्ट्र, उसमें बाजुओं पे नहीं शोल्डर के ऊपर दो फीती आ जाती हैं, तो उसको बोला जाता है head constable. और कांस्टेबल से head constable बनने में आपको करीब करीब मिनिमम आठ साल लगते हैं, नॉर्मली दस साल लग जाते हैं। तो आठ साल तो मिनिमम लगते ही लगते हैं, लेकिन नॉर्मल प्रमोशन होते होते हर राज्य में लगभग, क्योंकि वैकेंसी उतनी नहीं होती है, प्रमोशन उतना नहीं होता है और सारे बैच का एक साथ प्रमोशन होता है, तो करीब दस साल लग जाते हैं। उसके बाद आप head constable बन जाते हैं। head constable से जो अगली रैंक होती है वो कोई रैंक नहीं होती, उसे बोला जाता है सीनियर head constable. वो भी जब आप थोड़ा सा सीनियर हो जाते हैं कांस्टेबल में तो आपकी दो फीती की जगह तीन फीती हो जाती है, इसे बोला जाता है सीनियर head constable. इसमें आपकी सैलरी चेंज नहीं होती क्योंकि वो कोई नेक्स्ट रैंक नहीं होती, वो बस सीनियरिटी बताता है कि उसमें काफ़ी साल आपको हो चुके हैं as head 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 constable. अगली जो रैंक होती है उसे बोला जाता है एएसआई, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, और इस टाइम पर आपके शोल्डर्स पर एक स्टार आ जाता है। तो ये जो प्रमोशन है उसे होने में और करीब छः साल लग जाते हैं, यानी कि आपकी टोटल जो सर्विस है वो करीब पंद्रह से सोलह साल हो जाती है, तब आप एएसआई बनते हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एएसआई में ही रिटायर हो जाते हैं इसके बाद, क्योंकि इसका जो अगला प्रमोशन होता है उसे बोला जाता है एसआई, और उसको बनने में भी करीब सात आठ साल लग जाते हैं, यानी कि आपकी टोटल सर्विस है वो करीब बाईस से चौबीस साल के बीच हो जाती है, तब आप बन जाते हैं सब इंस्पेक्टर। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सब इंस्पेक्टर तक पहुंचने से पहले ही रिटायर हो जाते हैं और वो एएसआई में ही रिटायर हो जाते हैं। बाकी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एसआई में हो जाते हैं रिटायर, क्योंकि इसका जो अगला प्रमोशन है इंस्पेक्टर, उसमें फिर पाँच से छः साल लगते हैं, यानी कि आपकी जो उस टाइम तक टोटल सर्विस है वो करीब करीब अट्ठाईस से तीस साल हो चुकी होती है, तब आप इंस्पेक्टर बनते हैं। इसके बाद अब क्या है, लगभग एट्टी परसेंट लोग या नाइन्टी परसेंट लोग इंस्पेक्टर में ही रिटायर हो जाते हैं। पर जिनका पूरा रिकॉर्ड बहुत अच्छा था, जिन्होंने कुछ सर्विस में कोई ऐसा कोई अच्छा काम किया था या कोई मेडल उनको मिला था स्पेशल, तो उन लोगों को आगे प्रमोट करके डीएसपी बना दिया जाता है। तो ऐसे भी कुछ लोग हैं कि आपका अगला प्रमोशन हो जाएगा, आप डीएसपी भी बन जाएंगे। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कांस्टेबल से ज्वाइन करते हैं और फिर डीएसपी तक, या डीएसपी को जो बड़े शहरों में एसीपी बोला जाता है, तो एसीपी रैंक तक आप पहुंच जाएंगे। लेकिन ये सबको नहीं हो पाता है। बहुत सारे लोग एएसआई में रिटायर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एसआई में रिटायर हो जाते हैं और बहुत सारे इंस्पेक्टर में रिटायर हो जाते हैं। कुछ लोग ही आगे पहुंच के डीएसपी बन पाते हैं। तो दोस्तों ये थी कांस्टेबल की इन हैंड सैलरी की जानकारी और उसकी प्रमोशन की जानकारी।